हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओवरऑल मार्केट के बारे में। अगर आप देखेंगे तो जो पिछले कुछ दिनों से लगातार लोग ये सोच रहे थे कि मार्केट में क्या होगा, क्या कोई बड़ी गिरावट मार्केट में आपको देखने को मिलेगी, इस तरीके की जो बातें अभी तक जो है मार्केट में निकल कर आ रही थी, आज आप देख रहे हैं वही आपको जो है होता हुआ भी नजर आ रहा है। बेसिकली जो गिरावट का मामला आपको अभी तक दिखाई दे रहा था, जो पेंडिंग थी करेक्शन, वो आज अगर हम देखें तो आज आपको क्लियर कट वही करेक्शन देखने को मिल रही है। एंड फिलहाल मार्केट की जो सिचुएशन है डेफिनेटली बिल्कुल भी अच्छी तो दिखाई नहीं दे रही। जिस तरीके की गिरावट है, इस गिरावट ने लोगों को टेंशन में तो डेफिनेटली डाल ही दिया है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार इस गिरावट का क्या कारण है एंड क्या ये गिरावट यहाँ से और ज़्यादा इनिशिएट मतलब डीप होती हुई दिखाई दे सकती है या फिर हालचाल जो है सुधर जाएंगे सोमवार को। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने रख रहा हूँ Indian indices overall market. Sensex लगभग एक परसेंट डाउन है, निफ्टी फिफ्टी तो एक परसेंट से ज़्यादा हो चुका है, बैंक निफ्टी आधे परसेंट से ज़्यादा है एंड मिड कैप हंड्रेड लगभग दो परसेंट है। तो क्लियर कट आप देख रहे हैं कि जो गिरावट का माहौल निफ्टी वगैरह में दिखाई दे रहा है वो तो है ही। देखो निफ्टी में तो कल तेजी थी, ये तो हमने सबने देखा था कि निफ्टी में कल तेजी थी, लेकिन हुआ क्या, कल ना स्मॉल कैप मिड कैप में तो कल भी गिरावट थी एंड आज आप देख रहे हैं तो आज निफ्टी से भी ज्यादा गिरावट है। तो ये mid cap and small cap index जो है ना, इनमें सिचुएशन थोड़ी सी ज्यादा गहरा रही है। बेसिकली अगर आप देखोगे तो इनमें समस्या थोड़ी सी ज्यादा हो रही है। एंड अगर आप ऊपरी स्तर से देखो, मिड कैप इंडेक्स को भी देखोगे ऊपरी स्तर से लगभग चार परसेंट नीचे आ चुका है। अगर हम ओवरऑल इंडाइसेस में देखें, बाकी और इंडाइसेस के हालचाल क्या है, तो देखो निफ्टी के सभी इंडाइसेस तो इसी तरीके के। स्मॉल कैप अगर आप देखोगे तो स्मॉल कैप हंड्रेड दो percent and small cap fifty, मतलब हंड्रेड तो दो परसेंट है, फिफ्टी भी लगभग आपको ढाई परसेंट से भी ज़्यादा है। सेक्टर अगर हम बात करें तो देखो निफ्टी ऑटो ढाई, दो ढाई परसेंट डाउन, निफ्टी आईटी जो शुरुआत से पॉजिटिव ही था बेसिकली, अगर आप देखते हैं ना निफ्टी आईटी तो आपको लगातार पॉजिटिव दिखाई दे रहा था, लेकिन अब क्या हो रहा है, अब अगर हम देखें निफ्टी आईटी को तो अभी की जो सिचुएशन है वो अच्छी आपको दिखाई नहीं दे रही, आप ये मानकर चल सकते हैं। फिलहाल की जो सिचुएशन है निफ्टी आईटी की वो बेसिकली आपको उतनी अच्छी दिखाई तो नहीं दे रही, तो डेफिनेटली यहाँ पर टेंशन और समस्या तो बढ़ी हुई है। ठीक है, अब आगे अगर हम बढ़े, पीएसयू बैंक में हालत खराब, financial services, pharma, FMCG, metal, realty, media, energy, private bank, infra, commodity consumption, PSC service sector और consumer durable health care, oil and gas, India manufacturing, सभी ओवरऑल सभी इंडेक्स, चाहे आप कोई भी इंडेक्स उठा लो, सभी में भारी भरकम आपको जो है गिरावट नजर आ रही है।
एंड ये जो गिरावट का हालचाल दिखाई दे रही है डेफिनेटली समस्याओं से भरा हुआ आपको नजर आ रहा है। अगर हम आज टॉप गेनर्स की लिस्ट देखें तो इन्फोसिस टॉप पर है क्योंकि नंबर्स का लक्ष्य आए थे। एडीआर आठ परसेंट तेज था, उसके बावजूद यहाँ पर सिर्फ दो परसेंट की तेजी दिखाई दे रही है क्योंकि भारतीय मार्केट कमजोर है। एम्फेसिस सवा परसेंट तेजी, पेज इंडस्ट्री एक percent, L N T take एक परसेंट के आसपास, ठीक है। गिरावट वाले देखें, तेजी में भी आईटी है आगे एंड गिरावट में भी आईटी आगे। परसिस्टेंट सिस्टम के नंबर जो है अच्छे नहीं आए एंड इसीलिए अगर आप यहाँ पर देखोगे तो लगभग साढ़े छह परसेंट की गिरावट आपको परसिस्टेंस में भी दिखाई दे रही है। कमिंस भी डाउन, एमसीएक्स में भारी गिरावट, मदरसन जो लगातार पिछले कुछ समय में तेजी ही दिखा रहा था, अब अगर आप देखोगे तो मदरसन की भी कंडीशन खराब होते हुए आपको जो है देखने को मिल रही है, अच्छी खासी भारी भरकम गिरावट है। बाकी आप देख ही रहे हो डिफेंस शेयर्स की भी कंडीशन खराब है, एच एल भी चार परसेंट डाउन है। तो सिचुएशन तो अगर आप देखोगे तो मार्केट की अच्छी दिखाई अभी तो बिल्कुल भी नहीं दे रही है। लेकिन अब बात ये निकल कर आती है सबसे पहले कि आखिरकार क्यों, इसके पीछे रीजंस अगर हम तलाशने जाएं तो आखिरकार रीजंस क्या दिखाई दे रहे हैं जिसके चलते हम कह सकें कि ये वजह है जिसके चलते आपको मार्केट में गिरावट का माहौल दिखाई दे रहा है। तो पहली रीजन तो आप, मैं बिना कोई रिपोर्ट के ही बता सकता हूँ, प्रॉफिट बुकिंग ही है। प्रॉफिट बुकिंग ये पैनिक वाली गिरावट नहीं है, ये प्रॉफिट बुकिंग है। क्योंकि कल क्या हुआ था, कल ब्रॉडर मार्केट में गिरावट थी, इंडाइसिस के तौर पर चीजें सही थी, लेकिन वहां भी प्रॉफिट बुकिंग तो वहां भी आएगी ना, तो वही सिचुएशन आपको जो है दिखाई दे रही है। लेकिन अगर हम आगे चलें, एक न्यूज निकल कर आ रही है, आप इसे देखो, Microsoft outage, Mumbai, Delhi and other airport facing tech issues, IndiGo, Akasa, SpiceJet check in affected. तो यहाँ अगर आप देखोगे तो अभी रिसेंटली एक खबर जो है निकल कर आई है। ये खबर जो निकल कर आई है ये क्या है कि माइक्रोसॉफ्ट 365 पूरे दुनिया में काम करना बंद कर दिया है अचानक से। पूरी दुनिया में, इंडिया की बात नहीं हो रही, पूरी दुनिया में अगर हम देखेंगे तो आपको आ, इस तरीके की सिचुएशन देखने को मिल रही है। हालांकि ये एक प्रॉपर वजह नहीं है जिसके चलते मार्केट गिरा है, ये नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ये सिचुएशन जो है बीच मतलब मार्केट की गिरावट के बाद ही निकल कर आई थी, बीच में दिखाई दी थी, तो ये सिचुएशन तो बाद में आई, लेकिन इसने मार्केट की गिरावट को ट्रिगर जरूर कर दिया। आप ये कह सकते हैं कि इसने जो है मार्केट की जो गिरावट वीकनेस है उसे डेफिनेटली ट्रिगर कर दिया है। हालांकि गिरावट तो पहले से थी, लेकिन अब और ज्यादा इंटेंसिफाई हो गई है, आप ये मानकर चल सकते हैं। लेकिन प्रॉपर रीजंस के लिए हमें कुछ आगे देखना पड़ेगा। अब देखो, निर्मल बंग की एक रिपोर्ट निकल कर आई है, defence stock like Mazagon Dock, HAL, Paras Defence में fall up to twenty percent says Nirmal Bang. अब यहाँ अगर हम देखें तो जो स्टॉक्स लगातार चल रहे थे, स्पेशली डिफेंस शेयर अगर हम देखें तो लगातार आपको भागते हुए ही दिखाई दे रहे थे, तो हमने सबने देखा था। लेकिन अब आप देखेंगे तो निर्मल बंग की जो रिपोर्ट है वो ये कह रही है कि डिफेंस के जो शेयर्स हैं इनमें गिरावट का जो मामला है, जो सिलसिला है, यहाँ से और ज़्यादा आपको बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ भी अगर आप देखोगे तो वही लिखा हुआ है। डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो इसकी ना आज ये गिरावट की कोई बहुत बड़ी वजह नहीं है। जैसे कि मैं आपको शुरुआत में बता रहा था कि ऐसा नहीं है कोई बहुत बड़ी वजह आपको देखने को मिल रही हो एंड उस रीजन की वजह से कोई गिरावट हो रही हो, ऐसा नहीं है। बेसिक आप ये कह सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग है जिसके चलते आपको थोड़ी सी समस्या जो है देखने को मिल रही है। लेकिन बात ये निकल कर आती है कि चलो मान लेते हैं कि ये सिचुएशन जो भी है इन चीज़ों के चलते हैं, लेकिन अगर हम इसे मूविंग एवरेजेस के हिसाब से देखें या टेक्निकल इंडिकेटर के हिसाब से, तो मार्केट किधर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है या फिर क्या नज़र आ रहा है टेक्निकल इंडिकेटर पर। तो देखो, मैं अगर आपको 20 दिन के मूविंग एवरेज के हिसाब से जो हमेशा बताता हूँ वो अगर बताऊँ तो वो जो लेवल निकल कर आते हैं चौबीस हज़ार दो सौ चौदह निकल कर आते हैं। अभी चल रहा है चौबीस हज़ार पाँच सौ इकतीस, तो है तो अभी 20 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर ही, ये तो आप मान के चलिए, ये मैं सिंपल मूविंग एवरेज की बात कर रहा हूँ, तो उससे तो अभी भी ऊपर चला है। तो ट्रेंड तो या फिर मैं बोलूँ डायरेक्शन जो है वो अभी भी पॉजिटिव ही है, डायरेक्शन जो है अभी भी पॉजिटिव है। तो अगर आप डायरेक्शन के साथ बने रहना चाहते हैं तो अभी मार्केट में ठीक है चीज़ें सही दिखाई दे रही हैं, लेकिन अगर आप किसी भी स्टॉक्स में हैं तो मैं आपसे यही कहूँगा कि अपने स्टॉक्स को भी 20 डीएमए पर चेक कर लें। 20 डीएमए से अगर नीचे चल रहे हैं ना तो आप क्लियर कट मान के चलो कि समस्या हो सकती है, उन स्टॉक्स में से बाहर रहो जो 20 डेज मूविंग एवरेज से नीचे चल रहे हैं। हाँ, अगर आपके stock 20 days moving average के ऊपर है तो आप चाहें तो सिचुएशन मतलब स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं, लेकिन अगर आप आ, आपके जो स्टॉक्स हैं 20 डीएमए के नीचे हैं तो मेरे हिसाब से अभी आपको निकल जाने में ही भलाई रहने वाली है। अभी मार्केट थोड़ा सा अंडर प्रेशर है एंड ये प्रेशर कब सही होगा ये कह पाना अभी थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन इन सिचुएशन में आपको थोड़ा सा सतर्क रहने की ज़रूर ज़रूरत है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, जाते जाते बेल आइकन दबाना जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। एंड दोस्तों, वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन एंड इन्फॉर्मेशन पर्पस है, तो इसे किसी भी तरीके की बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन के तौर पर बिल्कुल भी ना देखें। Thank you.